हेलो गाइस, welcome और welcome back to my channel Twisted Kahaniya. मेरा नाम है कनिका। आज मैं आपके सामने लेकर हाजिर हूँ एक और नई ट्यूसडे स्टोरी। आज की मेरी ये जो स्टोरी है ये ऑब्वियसली एक नॉन क्राइम स्टोरी है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा मिस्टीरियस और सस्पेंसफुल है। मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरी ये स्टोरी आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी और थ्रिलिंग लगेगी। आज की मेरी ये कहानी जुड़ी हुई है सुपरस्टिशन माउंटेन से। अगर आपको याद होगा तो सुपरस्टिशन माउंटेन्स की एक कहानी अभी मैंने आपको हाल ही में सुनाई थी। उस स्टोरी में मैंने आपको बताया था कि ये जो सुपरस्टिशन माउंटेन्स हैं, यानी कि अंधविश्वास वाले पर्वत, इनको अगर हिंदी में कहा जाए, ये अपने आप में बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस हैं। ये जो सुपरस्टिशन माउंटेन्स हैं इनके बारे में बहुत सारी कहानियाँ प्रचलित हैं कि किस तरह से यहाँ पर लोग गायब हो जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर डिफरेंट एंटिटीज़ को देखे जाने का भी दावा किया जाता है। तो बहुत सारी कहानियाँ, बहुत सारी डरावनी कहानियाँ यहाँ के बारे में प्रचलित हैं। ऐसी ही एक कहानी मैंने आपको कैंप सर्वाइवर स्टोरी के रूप में सुनाई थी, जिसमें एक लड़का अकेले कैंप करने जाता है इस माउंटेन में और उसे किस तरीके का एक्सपीरियंस होता है। उस स्टोरी का लिंक भी मैं आपको कमेंट्स में दे दूँगी, अगर आप चाहेंगे तो उस स्टोरी को भी आप जाकर देख सकते हैं। तो फ़िलहाल इन्हीं माउंटेन से जुड़ी एक दूसरी कहानी मैं आपके सामने पेश करती हूँ। इन माउंटेन्स के बारे में ऐसा बताया जाता है कि यहाँ पर एक बहुत बड़ा khazana छुपा हुआ है, यानी कि यहाँ पर एक हिडन treasure है। बहुत सारे एडवेंचरर्स यहाँ पर गए खजाने की खोज में, बहुत सारे साहसी लोग गए जिन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की उस खजाने को खोजने के लिए। उनमें से कई सारे लोग वहाँ पर मारे गए। उनके मरने के कारण भी कई बार पता नहीं चल पाए कि वो क्यों मारे गए। कई सारे लोग जो कि जिंदा बच के वहाँ से वापस आए, उन्होंने ये क्लेम किया कि उन्होंने बहुत सारे अनसीन प्रीडेटर्स को वहाँ पर महसूस किया है, यानी कि वहाँ पर कोई है जो कि दिखाई नहीं देता। ऐसा नहीं है कि वहाँ पर लोग हाइकिंग के लिए नहीं जाते, ट्रैकिंग के लिए नहीं जाते, हर कोई मारा जाता है, लेकिन ऐसा बताया जाता है कि अगर कोई खजाने की खोज में वहाँ जाता है तो उसके एक्सपीरियंस कुछ अलग होते हैं, क्योंकि एक अनसीन एंटिटी है जो कि इस खजाने की रक्षा कर रही है। इसके अलावा भी जो लोग वहाँ पर कैंपिंग के लिए जाते हैं, ट्रैकिंग के लिए जाते हैं, हाइकिंग के लिए जाते हैं, उनको भी यहाँ पर कुछ सुपर नेचुरल एक्सपीरियंसेस हुए हैं। ये कहानी है 1931 की। तो 14 जून 1931 में एक 59 ईयर्स ओल्ड आदमी जिसका नाम था डॉक्टर अडोल्फ रूथ, वो अपने खच्चर पर बैठा। उसे उसी खजाने की खोज में जाना था जिसके बारे में मैंने आपको बताया, जो कि सुपरस्टिशन माउंटेन्स में था। वो कई घंटों की जर्नी के बाद उस जगह पर पहुंचा जहां पर उसको कई दिनों से पहुंचना था। ये जो सुपरस्टिशन माउंटेन्स हैं एरिजोना में हैं। जब डॉक्टर अडोल्फ रूथ उस पर्टिकुलर पॉइंट में पहुंच गए जहां पर उन्हें पहुंचना था, तब वो अपने खच्चर से नीचे उतरे।
उन्होंने अपने हाथ पैर सीधे किए क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा क्रैम्प्स हो गए थे इतनी देर से खच्चर पर बैठे बैठे। हाथ पैर झटकने के बाद, थोड़ा अपने बॉडी को ठीक करने के बाद उन्होंने अपने चारों ओर देखा। उनके चारों ओर सुपरस्टिशन माउंटेन्स की लंबी लंबी चोटियाँ खड़ी हुई थीं। ऐसा लग रहा था कि वो सुपरस्टिशन माउंटेन्स पूरा आसमान तक पहुँच रहा है। वो अपने चारों ओर देखकर बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुए। उन्होंने स्माइल किया और अब वो समझ गए कि उन्हें अब अपनी आगे की कठिन जर्नी को शुरू करना है। ये जो माउंटेन रेंज उनके सामने थी, उसमें कई सारी गहरी कैनियंस थीं, गहरी खाइयाँ थीं। ऐसा लगता था कि वो किसी पज़ल की तरह नीचे पहाड़ों में गुम हो जा रही हैं। इस माउंटेन रेंज में बहुत सारी गुफाएँ थीं, बहुत सारी केव्स थीं जिसमें लोग रहा करते थे, लेकिन फ़िलहाल ये सारी गुफाएँ अभी खाली थीं। अब यहाँ पर लोग काफ़ी कम आते थे। सच तो ये था कि अगर आप इन माउंटेन्स की चढ़ाई के लिए आए हैं तो हो सकता है कि कई दिनों तक आपको कोई भी कोई भी सिंगल व्यक्ति यहाँ पर नज़र नहीं आए। और ये 1931 का साल था जबकि यहाँ पर लोग और भी कम जाते थे। लेकिन डॉक्टर रूथ जानते थे कि जहाँ पर वो खड़े हैं, यानी कि जिन दो ऊंची ऊंची रॉक्स के बीच में वो खड़े थे, उनको पता था कि यही जो पर्टिकुलर पॉइंट है यहाँ पर उनको पहुँचना था। और अब यहाँ से आगे वो एक ऐसी जर्नी शुरू करने वाले थे जो कि उनको काफ़ी अमीर बना देने वाली थी। वो इतिहास के एक ऐसे व्यक्ति बनने जा रहे थे जिसने खोया हुआ डचमैन गोल्ड खोज निकाला था। ये कहा जाता था कि यहाँ पर एक लॉस्ट डचमैन गोल्ड माइन है जिसमें बहुत ज़्यादा गोल्ड है और इसी गोल्ड की तलाश में यहाँ पता नहीं कितने सारे treasure सीकर्स आ चुके थे जो कि इस खजाने की तलाश में आए थे। उन्हें पूरा यकीन था कि वो अमीर बन जाएंगे, लेकिन बाद में वो मारे गए थे। लेकिन डॉक्टर रूथ को पता था कि वो एक एवरेज या एक ऑर्डिनरी treasure सीकर नहीं है, बल्कि उनके साथ कुछ स्पेशल एडवांटेजेस भी थे। उनके पास कुछ ऐसा था जो कि उनसे पहले आने वाले किसी भी खजाने के खोजकर्ता के पास नहीं था, और वो ये था कि उनके पास था एक treasure map, यानी कि खजाने का नक्शा। उनको एग्जैक्टली पता था कि वो khazana कहाँ पर है और एग्जैक्टली कहाँ पर उन्हें उसकी खोज करनी है। अभी डॉक्टर रूथ इन्हीं सारे सपनों में खोए थे, तभी अचानक उन्हें याद आया कि उनके साथ वहाँ पर दो गाइड्स भी आए हुए हैं। वो अपने साथ दो काउबॉय गाइड्स को लेकर आए थे। इन्हीं गाइड्स ने डॉक्टर रूथ को यहाँ पर पहुँचने में सहायता की थी। अगर वो गाइड ना होते तो शायद वो यहाँ तक भी ना पहुँच पाते, क्योंकि उनको ठीक से रास्ता पता नहीं था और ये एक बहुत ही पहेली नुमा जगह थी। डॉक्टर रूथ ने अब उनको देखा, उनको पता था कि अब इन दोनों गाइड्स को यहाँ से विदा कर देने का समय आ गया है। अगर हम डॉक्टर रूथ की बात करें तो वो एक रिटायर्ड व्यक्ति थे। वो एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई रहे थे जो कि वॉशिंगटन डीसी में काम किया करते थे। उनकी हाइट काफ़ी कम थी, वो चश्मा लगाते थे और थोड़ा सा लंगड़ा कर चलते थे। ये जो दोनों काउबॉय गाइड्स थे वो उनको बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं दे रहे थे। उनको ऐसा लग रहा था कि ये व्यक्ति यहाँ पर आ तो गया है, लेकिन khazana ढूंढना इसके बस की बात नहीं है। डॉक्टर रूथ भी उनके मन के विचारों को जानते थे और ये बात उनको बिल्कुल पसंद नहीं आती थी।
अब डॉक्टर रूथ को इन्हें वापस भेजना था। उन्होंने इन गाइड से कहा कि अब तुम वापस चले जाओ, अब मुझे तुम्हारी हेल्प की ज़रूरत नहीं है। तुम्हें मुझे यहीं तक छोड़ना था, मैं डेजर्ट के इसी हिस्से तक तुम्हारे साथ आना चाहता था और मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया था कि जब तुम मुझे इस हिस्से में छोड़ दोगे तो तुम यहाँ से वापस चले जाओगे। यहाँ तक आने के लिए मैंने तुम्हें पैसे दिए थे। अब तुम यहाँ से जाओ, अब मैं अपने आप सब कुछ मैनेज कर लूँगा आगे का। उन्होंने उन गाइड्स को उनके बचे हुए पैसे दिए और वहाँ से जाने के लिए कहा। लेकिन अब ये जो दोनों गाइड्स थे वो थोड़ा सा हिचकिचा रहे थे। पहले तो उनको ये पूरा यकीन था कि हम उन्हें वहाँ पर छोड़ेंगे, अपने पैसे लेंगे और वहाँ से निकल जाएंगे। लेकिन अब जब वो डॉक्टर रूथ को देख रहे थे तो उन्हें उन्हें देखकर ऐसा लग रहा था कि ये इतना कमज़ोर बूढ़ा व्यक्ति है, ये यहाँ पर डेजर्ट में मारा जाएगा और इसको हम ऐसे कैसे छोड़कर चले जाएं। एक तरह से उन्हें इस व्यक्ति पर बिल्कुल भी यकीन नहीं था कि ये कोई khazana ढूंढ पाएगा। वो पहले भी पता नहीं कितने सारे लोगों को देख चुके थे कि जो इतने सालों से यहाँ पर मारे जाते रहे थे, उन्होंने सारी कहानियाँ सुनी हुई थी, उन्हें पता था कि लोग खजाने के लालच में आते हैं, लेकिन फाइनली उन्हें कुछ भी नहीं मिलता है। उनको पूरा शायद ये यकीन भी होगा कि यहाँ पर कोई khazana नहीं है, लेकिन इस तरह से डॉक्टर रूथ को उस सुनसान रेगिस्तान में छोड़कर जाना उनको काफ़ी अजीब लग रहा था। अब इन्होंने जाते जाते डॉक्टर रूथ से एक आखिरी बात की। उन्होंने कहा कि इस तरह से यहाँ पर अकेले रहना सेफ़ नहीं है और अगर आप चाहें तो हम थोड़ी देर रुक जाते हैं, आपके साथ ही वापस चलेंगे। लेकिन डॉक्टर रूथ ये सुनकर बहुत ज़्यादा ऑफेंडेड हो गए। उन्होंने कहा कि नहीं, तुम सीधे यहाँ से जाओ, मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं फ़ाइन हूँ और मुझे इसके आगे अपनी सहायता खुद करनी है। अब मैं यहाँ पर अपना कैंप लगाने जा रहा हूँ, अपना सामान सेट करने जा रहा हूँ और तुम तुरंत यहाँ से जाओ। इसके बाद डॉक्टर रूथ अपना सामान घोड़े से, अपने खच्चर से नीचे उतारने लगे, अपना काम करने लगे। उन्होंने उन गाइड्स को थोड़े और पैसे दिए, उनको टिप दी। उसके बाद जब उन गाइड्स ने वो टिप ले ली तो एक दूसरे की तरफ देखा, अपने कंधे उचकाए। उन्हें पता था कि इसके आगे अब डॉक्टर रूथ से बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है, वो अपनी जिद पर पूरी तरह से अड़े हुए थे। ये दोनों गाइड्स अपने अपने घोड़ों पर या खच्चरों पर बैठे और वापस अपनी उन्होंने लौटने की जर्नी शुरू कर दी। अब जो डॉक्टर रूथ थे वो इन लोगों की फीलिंग समझ रहे थे। उन्हें पता था कि गाइड्स उनकी चिंता कर रहे हैं, लेकिन उन्हें अपने ऊपर पूरा यकीन था। एक तरह से उन्हें अपने ऊपर प्राउड था। वो जानते थे कि इन लोगों से पीछा छुड़ाकर उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। वो अपना सामान वगैरह सेट करने लगे। जब उन्होंने अपना सारा सामान सेट कर लिया, जब वो पूरी तरह से अब खाली हो गए, तब उन्होंने चारों ओर देखा। अब उस खाली लैंडस्केप को देखकर, जबकि अब वहाँ पर डॉक्टर रूथ अकेले थे, तभी अचानक उन्हें महसूस होने लगा कि पता नहीं उन्होंने सही डिसीज़न लिया है या नहीं लिया है। अब उनकी सारी बहादुरी हवा हो चुकी थी और उनको थोड़ा सा अब यहाँ पर अजीब महसूस होने लगा था। लेकिन डॉक्टर रूथ ने अपने आप को यकीन दिलाया कि सब कुछ ठीक है, वो कोई एक बूढ़े कमज़ोर आदमी नहीं है, चाहे वो ऐसे दिखते हैं लेकिन वो अपने आप को हैंडल कर सकते हैं। भले ही उन्हें इस एरिया के बारे में ठीक से जानकारी नहीं है, लेकिन उनके पास एक मैप है, एक ऐसा मैप जो कि उनको खजाने की खोज में ज़रूर सफलता दिलाएगा, एक ऐसा मैप जो अभी तक किसी के पास नहीं था।
अब डॉक्टर रूथ ने वहाँ पर कुछ घंटों तक के लिए कैंप किया, वहाँ पर खाया पिया, उसके बाद अपना सारा का सारा सामान समेटा, अपने खच्चर पर लादा और अब उन्हें इससे आगे की जर्नी शुरू करनी थी। और ये जो जर्नी थी अब एक कैनियन के अंदर थी, यानी कि अब उन्हें खाई में उतरना था। थोड़ी देर के बाद जब उनकी जर्नी शुरू हुई, अभी थोड़ी देर हुई थी, तभी अचानक सूरज डूबना शुरू हो गया और तब डॉक्टर रूथ ने डिसाइड किया कि अब उनको फिर से रुकना है और रात अब उन्हें कहीं ना कहीं बितानी है। तभी अचानक उन्हें ट्रेल के साथ एक बड़ी सी क्लियरिंग दिखी, यानी कि एक साफ हिस्सा दिखा। उन्होंने डिसाइड किया कि वो वहीं पर अपना कैंप लगाएंगे। इसके बाद इन्होंने अपना कैनवस टेंट निकाला, उसको सेट कर लिया। जब उन्हें लगा कि सब कुछ ठीक है, तब डॉक्टर रूथ ने एक छोटी सी फायर को शुरू किया, यानी कि एक छोटी सी आग लगाई। उसके पास वो एक पत्थर पर, पत्थर को लुढ़का कर उसके पास लाए और उस पर बैठ गए। जब सब कुछ सेट हो गया तब उन्होंने अपने बैग को खोला, उसमें से एक नोटबुक निकाली और साथ ही उस मैप को भी निकाला जिसको वो साथ में लेकर आए थे। ये जो उनका मैप था ये एक बहुत ही पुराना मैप था और उसकी हालत बहुत ज़रा खस्ता थी। ये जो मैप था ये डॉक्टर रूथ के बेटे ने उनको दिया था और उनके बेटे ने ये मैप एक व्यक्ति से हासिल किया था जो कि मैक्सिको में रहता था। और उस व्यक्ति को ये जो मैप था ये एक फैमिली से मिला था, एक ऐसी फैमिली जो कि सुपरस्टिशन माउंटेन्स में माइनिंग करने के लिए आती थी, यानी कि खनन का काम करने के लिए आती थी। इन लोगों ने यहाँ पर आकर इस मैप को तैयार किया था, लेकिन इससे पहले कि वो उस खजाने की खोज कर पाते उन सबको मार डाला गया। शायद खजाने के लालच में ही उनकी हत्या कर दी गई थी, लेकिन पता नहीं कैसे उनका ये जो मैप था ये बचा रह गया और फाइनली कई हाथों से होता हुआ ये डॉक्टर रूथ के बेटे के पास पहुंचा। डॉक्टर रूथ के बेटे ने इस मैप को अपने पिता डॉक्टर रूथ को दिखाया और तब डॉक्टर रूथ ने इस मैप को देखकर डिसाइड किया कि वो इस जर्नी को शुरू करेंगे और उस खजाने को खोजेंगे। अब जब डॉक्टर रूथ वहाँ पर बैठे-बैठे इस मैप को देख रहे थे तभी उन्होंने महसूस किया कि उनके ठीक सामने उन्हें एक बहुत बड़ा रॉक फॉर्मेशन नज़र आ रहा था, यानी कि एक बहुत बड़ी पहाड़ी जो कि कब्र के एक पत्थर जैसी नज़र आ रही थी। फिर उन्होंने मैप में देखा तो पाया कि इस तरह की एक पहाड़ी उस मैप में भी ड्रॉ की गई थी, यानी कि कहीं ना कहीं उन्हें इस तरह की एक पहाड़ी के पास जाना था। उन्हें अपनी आंखों पर विश्वास ही नहीं हुआ कि ये मैप में दिखाई गई पहाड़ी वाकई में उन्हें अपने सामने दिख रही है। बार बार उन्होंने उस मैप को देखा, उस पहाड़ी को देखा और उनको पूरा यकीन हो गया कि यही वो पहाड़ी है जो कि इस मैप में दर्शाई गई है। फिर उन्होंने पाया कि इस मैप में इस पहाड़ी को जो दर्शाया गया है, यानी कि उसकी फ़ोटो बनाई गई है, उसके बगल में एक एरो है, यानी कि एक तीर का निशान बनाया गया है और ये दिखाया गया है कि वो जो khazana है वो इसी पहाड़ी के बगल में है। अब ये जो पहाड़ी थी जो कि एक ग्रेव स्टोन जैसी नज़र आ रही थी, असल में उसका नाम था द वीवर्स नीडल।
अब डॉक्टर रूथ ये देखकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गए, बहुत ज़्यादा खुश हो गए। उन्होंने डिसाइड किया कि अगले दिन यानी कि कल वीवर्स नीडल की तरफ रवाना होऊंगा, वहाँ जाकर मैं सीधे खजाने की खोज में लगूंगा और उसके बाद मैं जल्दी ही बहुत ज़्यादा रिच हो जाऊंगा और फेमस हो जाऊंगा। इसके बाद डॉक्टर रूथ ने उस मैप को फोल्ड करके अच्छी तरीके से नोटबुक में दबाकर अपने बैग में रख दिया। उसके बाद उन्होंने उस फायर पर से अपना खाना उठाया जो कि उन्होंने पकने के लिए इस फायर पर रखा था। उनका खाना था कुछ बीन्स और मीट। वो अच्छी तरीके से पक चुके थे। उन्होंने वो खाना शुरू कर दिया और बीच बीच में वो सीटी बजाते जा रहे थे उस साइलेंस को तोड़ने के लिए जो कि उनके चारों ओर पसरा हुआ था। उस पूरी कैनियन में यानी कि पूरी खाई में पूरी तरह से सन्नाटा था। उनको काफ़ी अजीब लग रहा था। उनका वहाँ पर कोई भी कंपेनियन नहीं था, वो किसी से बात नहीं कर सकते थे और जिस समय की ये बात है उस समय इस तरह के कोई भी एंटरटेनमेंट के साधन मौजूद नहीं थे। जब तक डॉक्टर रूथ ने अपना खाना खाकर ख़त्म किया तब तक उस कैनियन में पूरी तरह से रात हो चुकी थी, पूरी तरह से अंधकार छा चुका था और पहले से ही सन्नाटा तो था ही। तभी अचानक डॉक्टर रूथ ने सुना कि वहाँ पर बहुत सारी अजीब सी आवाज़ें आ रही हैं। वो आवाज़ें ऐसी थीं जैसे कि बहुत सारे घोड़ों की पदचाप हो या हम कहते हैं कि टापों की आवाज़ हो, जैसे बहुत सारे घोड़े उस कैनियन में मार्च कर रहे हों। एक सेकंड के लिए तो डॉक्टर रूथ को वहाँ पर किसी और की मौजूदगी काफ़ी अच्छी लगी, वो बहुत ज़्यादा रिलीव्ड फील कर रहे थे। लेकिन फिर उनको ये एहसास होने लगा कि यहाँ पर किसी और की मौजूदगी ठीक नहीं है। हो सकता है कि ये दो वही काउबॉय गाइड्स हों जिनको उन्होंने पैसे देकर वहाँ से रवाना कर दिया था और वो बिल्कुल नहीं चाहते थे कि वो गाइड्स वापस आएँ, उनको इस खजाने के बारे में पता चले और किसी भी तरीके से वो डॉक्टर रूथ को लूट लें। फ़िलहाल अब सब कुछ दोबारा से बहुत ज़्यादा शांत हो चुका था, वहाँ पर अब कोई भी नॉइज़ नहीं आ रही थी और उनको फिर से बहुत ज़्यादा स्पूकी लग रही थी वो जगह। अब डॉक्टर रूथ ने आवाज़ देना शुरू किया। वो पूछने लगे कि वहाँ पर क्या कोई मौजूद है, लेकिन कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया। कोई भी इसके बाद आवाज़ें नहीं आई, घोड़ों की पदचाप जैसी आवाज़ें नहीं आई। पूरी तरह से अब वहाँ पर सन्नाटा छा चुका था। अब डॉक्टर रूथ को लगने लगा कि शायद उनको ऐसे ही वहम हुआ होगा या किसी और चीज़ की आवाज़ होगी, हवा चलने की आवाज़ होगी। लेकिन इसके बाद भी डॉक्टर रूथ को अब वहाँ पर डर महसूस होने लगा। उन्होंने इस जगह की बहुत सारी कहानियाँ सुनी थी, यहाँ पर बहुत सारे लोग मारे गए थे। उनको ऐसा लगने लगा था कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि यहाँ की जो स्टोरीज़ मैंने सुनी है कि यहाँ पर बहुत सारे अनसीन प्रीडेटर्स घूमते रहते हैं, वो सच हों। अब डॉक्टर रूथ ने डिसाइड किया कि अब मैं सो जाता हूँ, अगर मैं सो जाऊँगा तो मुझे डर महसूस नहीं होगा और मेरा दिमाग भी फालतू में वॉन्डर नहीं करेगा। अब उन्होंने कैंप में जाकर सोने का डिसीज़न लिया। उन्होंने अपनी सारी की सारी चीज़ें पैक की, अपने टेंट के अंदर गए और अपने बेड में जाकर सो गए। वो तुरंत ही सो गए। हालांकि उन्हें पता था कि ये कोई बहुत सेफ जगह नहीं है। उनका टेंट वो एक सिंपल सा कपड़े का बना हुआ टेंट था, यानी कैनवस का टेंट था। ऐसा नहीं था कि अगर कोई उसके अंदर घुसना चाहे तो वो घुस नहीं सकता है। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं मेंटली उन्हें महसूस हो रहा था कि वो किसी बंद जगह के अंदर हैं, यानी कि उनके सिर पर चाहे कैनवस की ही सही लेकिन छत मौजूद है। तो उनको थोड़ा सा सेफ फील हुआ। वो तुरंत ही सो चुके थे और उनका दिमाग भी अब शांत था। लेकिन कुछ घंटों के बाद, जबकि अभी आधी रात हो रही थी, तब डॉक्टर रूथ की अचानक से नींद खुल गई। वो अचानक से चौंक कर जाग गए, उठकर बैठ गए और इधर उधर देखने लगे। उनको समझ में ही नहीं आया कि उनकी नींद आखिर खुली क्यों। उनके जो टेंट का फ्लैप था वो खुला हुआ था, उनके सिर पर टेंट था, चारों ओर भी थोड़ा बहुत उसका कपड़ा मौजूद था, लेकिन पूरी तरह से उनका जो टेंट था वो बंद नहीं था जैसे आजकल के टेंट होते हैं। जब उन्होंने बाहर देखा तो बहुत ज़्यादा बाहर अंधेरा था, ऑब्वियसली उन्हें कुछ नहीं दिख रहा था, लेकिन वो आंखें फाड़ फाड़ कर टेंट के बाहर देखते रहे, क्योंकि इसके अलावा वो करते भी क्या, उनके पास करने के लिए वहाँ कुछ नहीं था। या तो वो दोबारा सोते या फिर वहाँ बैठे रहते। तभी अचानक उन्होंने महसूस किया कि बहुत दूरी पर, उनके टेंट से काफ़ी दूरी पर कुछ मूव कर रहा है शायद अंधेरे में, और ऐसा भी नहीं था कि वो बहुत ज़्यादा दूरी पर था। जब उन्होंने ध्यान लगाकर देखा तो उन्होंने देखा कि शायद वो दो आंखों जैसी थीं जो कि लगातार डॉक्टर रूथ की तरफ देख रही थीं और वो आंखें ब्लिंक भी नहीं कर रही थीं। वो आंखें जिसकी भी थीं, वो व्यक्ति या वो जानवर या वो जो भी था, वो डायरेक्टली डॉक्टर रूथ के टेंट के अंदर देख रहा था। अब डॉक्टर रूथ को महसूस हुआ कि उनके दिल की धड़कन बहुत बढ़ चुकी है। वो ये सोचने लगे कि क्या ये कोई इंसान है, कोई जानवर है या क्या है। डॉक्टर रूथ अभी चीखने ही वाले थे, तभी अचानक से वो आंखें ब्लिंक हुई और ब्लिंक होने के साथ ही वो आंखें वैनिश हो गई, वहाँ से गायब हो गई। डॉक्टर रूथ अब फंबल करने लगे, अपनी गन ढूंढने लगे। फाइनली उन्हें उनकी गन मिल गई। उन्होंने अपनी गन को उसी जगह पर एम किया जहाँ पर वो व्यक्ति या वो जानवर खड़ा हुआ था और वो ज़ोर से चिल्लाए कि अगर तुम वापस आओगे तो मैं तुम्हें बिना सोचे समझे शूट कर दूंगा। लेकिन जवाब कुछ भी नहीं आया। वो जिसकी भी आंखें थीं, वो इंसान, वो जानवर या वो एंटिटी वापस लौटी ही नहीं। लेकिन जो डॉक्टर रूथ थे वो बहुत ज़्यादा घबरा चुके थे ऑब्वियसली। उसके बाद वो करीब करीब दो घंटों तक जागे रहे, अपनी गन लेकर बैठे रहे और वो एंशियसली उसी जगह को स्टेयर कर रहे थे जहाँ पर उन्होंने उन आँखों को देखा था। लेकिन वो जो कुछ भी था उसको डॉक्टर रूथ ने दोबारा कभी नहीं देखा, ना ही कोई आवाज़ आई। इसलिए इवेंचुअली डॉक्टर रूथ ने डिसाइड किया कि अब वो दोबारा सो जाएंगे। उनको अब फिर से नींद आने लगी थी। वो दोबारा सो भी गए और रात में कुछ नहीं हुआ। जब वो जागे तो मॉर्निंग हो चुकी थी। अब डॉक्टर रूथ तुरंत ही उठे, वो उसी डायरेक्शन की तरफ बढ़े जहाँ पर उन्होंने उन दो आँखों को देखा था। वो कोई ना कोई ज़मीन पर निशान ढूंढ रहे थे। उन्हें लग रहा था कि किसी ना किसी के पैरों के निशान वहाँ पर मिलेंगे। कहीं ना कहीं उनके दिमाग में ये चल रहा था कि शायद रात को वहाँ पर भेड़िया आया होगा और उसके पैरों के निशान उनको वहाँ पर ज़रूर मिलेंगे और एक्सप्लेनेशन भी मिल जाएगा कि वहाँ पर कोई जानवर मौजूद था।
और वो जो बहुत ज़्यादा घबरा रहे थे कहीं ना कहीं अभी भी मनी मन, उससे उनको छुटकारा मिल जाएगा। जब वो लगभग उसी जगह पर पहुँचे जहाँ पर उन्होंने आंखें देखी थी, तो वहाँ पर उनको बहुत सारे कोयोटे ट्रैक्स मिले, यानी कि भेड़िए के ट्रैक्स जैसे निशान मिले। हर जगह उनके पैरों के निशान थे। अब वो बहुत ज़्यादा रिलैक्स महसूस कर रहे थे। उन्हें लग रहा था कि देखो मेरा ब्रेन ही मेरे साथ ट्रिक कर रहा है, मुझे डरा रहा है, यहाँ पर पक्का कोई ना कोई रात को भेड़िया आया होगा। लेकिन तभी अचानक से उनको कुछ वहाँ पर और भी दिखा। वहाँ पर कुछ पैरों के निशान बने हुए थे जो कि इंसान के पैरों के निशान थे, जो कि हम कह सकते हैं कि इंसान के पैरों के निशान जैसे कम से कम नज़र आ रहे थे। जैसे अगर कोई व्यक्ति नंगे पैर चले तब उसके पैरों के निशान जैसे बनेंगे। लेकिन जो साइज़ था उन पैरों के निशानों का वो काफ़ी छोटा था। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो किसी बच्चे के पैरों के निशान हों। कुछ समय के लिए तो डॉक्टर रूथ को ऐसा लगा कि शायद ये मेरे फुटप्रिंट्स हों, क्योंकि उनका जो पैरों का साइज़ था वो करीब सिक्स था, लेकिन वो तो कभी वहाँ पर नंगे पैर चले ही नहीं, तो किस तरह से ये ट्रैक्स उनके हो सकते थे। और वो ये देखकर और ज़्यादा घबरा गए कि ये जो प्रिंट्स थे, यानी कि फुटप्रिंट्स थे, ये उस जगह से चलते हुए उनके टेंट तक आए थे। उनके टेंट के चारों ओर वो जो भी व्यक्ति था या जो भी जानवर था जिसके पैरों के निशान इंसान जैसे थे, वो उनके टेंट के चारों ओर कई बार घूमा था और उसके बाद वो वहाँ से गया भी नहीं था, क्योंकि जाने के कोई निशान नहीं थे। ऐसा लग रहा था कि सर्कल करते करते ही वो एंटिटी वहाँ से गायब हो गई हो। अब डॉक्टर रूथ बहुत ही ज़्यादा घबरा चुके थे। उन्होंने डिसाइड किया कि बस अब मैं इस जगह से निकलूँगा, मैं वीवर्स नीडल तक पहुँचूँगा, उस treasure को खोजूँगा और उसके बाद तुरंत ही यहाँ से निकल जाऊँगा। अब वो तेज़ी से चलते हुए अपने टेंट के पास आए। जल्दी जल्दी उन्होंने अपना सारा का सारा सामान समेटा, अपने खच्चर पर लादा और उसके बाद वीवर्स नीडल की तरफ वो बढ़ चले। अब वो वहाँ पर पहुँच चुके थे, जो कि एक बड़े से ग्रेव स्टोन की तरह नज़र आ रहा था, और वो उस जगह पर करीब दो घंटे की जर्नी के बाद पहुँच गए थे। डॉक्टर रूथ के उस मैप में लिखा था कि जहाँ तक इस बड़ी सी पहाड़ी यानी कि वीवर्स नीडल की छाया पड़ती है, उसके अंदर ही अंदर वो khazana मौजूद है, यानी कि उसकी छाया के अंदर ही वो khazana मौजूद था। अब उन्होंने यानी कि डॉक्टर रूथ ने ये देखा कि वो उस छाया के अंदर ही खड़े हुए थे। वो अच्छी तरीके से जानते थे कि वो खजाने के काफ़ी करीब हैं। अब उन्होंने इस मैप को फॉलो करना जारी रखा। उन्हें इस पहाड़ी से एक टर्न लेना था, उसके कॉर्नर से एक टर्न लेना था और उसके बाद उन्हें कैक्टस दिखना था, यानी कि बहुत बड़ा वहाँ पर उन्हें कैक्टस नज़र आना था। और ऐसा ही हुआ, उनके सामने एक बहुत ही बड़ा कैक्टस मौजूद था। जैसा उस कैक्टस के बारे में बताया गया था वो बिल्कुल वैसा ही नज़र आ रहा था। अब डॉक्टर रूथ वहाँ पर आकर रुक गए। वो इस कैक्टस को ध्यान से देख रहे थे और उसके बाद मैप को भी देख रहे थे। अब उनको पूरी तरह से समझ में आ गया था कि ये सेम कैक्टस है जो कि उस मैप में दिखाया गया है।
अब डॉक्टर रूथ सोचने लगे कि ओ माय गॉड, ये मैप तो बिल्कुल सही है, बिल्कुल एक्यूरेट है, मुझे इसमें बताए हुए सारे के सारे लैंडमार्क्स एक एक करके मिल रहे हैं, तो अब मैं शायद खजाने के बहुत ज़्यादा करीब हूँ। अब इन्हें इस कैक्टस के एक पर्टिकुलर एंगल से इस वीवर नीडल की तरफ बढ़ना था और अगर वो ठीक रास्ता चुन लेते तो वो सीधे खजाने तक पहुँच जाते। कई बार मैप को कंसल्ट करने के बाद वो ठीक से उस रास्ते को समझ गए जहाँ पर फाइनली उनको चलना था। अब उन्होंने रियलाइज़ किया कि यही वो रास्ता है जो सीधा वीवर्स नीडल के बेस तक जा रहा था और वहीं पर एग्जैक्टली उसी पॉइंट पर वो khazana मौजूद था। अब डॉक्टर रूथ बहुत ज़्यादा एक्साइटेड फील कर रहे थे। वो तुरंत अपने खच्चर पर बैठे, उन्होंने अपना सारा का सारा सामान पकड़ा और अब वो उस डायरेक्शन की तरफ बढ़ने लगे जहाँ पर फाइनली उनको khazana मिलना था और जहाँ पर अब उन्हें खुदाई करनी थी। अभी उनको चलते हुए थोड़ी देर ही हुई थी तभी उन्हें महसूस हुआ कि उनके पीछे उन्होंने कोई आवाज़ सुनी है। जैसे ही वो पीछे मुड़कर देखने लगे तभी उनको एक एक्सप्लोजन सुनाई दिया, यानी कि एक धमाका हुआ उनके पीछे और उसके बाद सब कुछ अंधकार में डूब गया। इसके बाद दस दिन बीत गए, यानी टेन डेज बीत गए। ये जो दोनों उनके गाइड्स थे जो कि डॉक्टर रूथ को वहाँ पर छोड़ कर आए थे, वापस आने के बाद उनको ये महसूस हुआ कि डॉक्टर रूथ को वहाँ पर अकेले छोड़कर उन्होंने सही नहीं किया, उन्हें जाकर डॉक्टर रूथ की खोज खबर लेनी चाहिए कि वो ठीक हैं या नहीं है। अब वो डॉक्टर रूथ को चेक करने के लिए उसी जगह पर आए जहाँ पर उन्होंने डॉक्टर रूथ को छोड़ा था। वहाँ आकर उन्होंने पाया कि डॉक्टर रूथ ने वहाँ पर कैंपिंग की थी। उसके बाद आगे भी उन्हें डॉक्टर रूथ का कैंप साइट मिला, लेकिन वो पूरी तरह से खाली था। उन्होंने उस पूरे के पूरे एरिया को छान मारा, वीवर्स नीडल तक भी गए, लेकिन कोई भी सुराग डॉक्टर रूथ का उन्हें मिला ही नहीं। उसके बाद 45 डेज़ और बीत गए। अब वहाँ पर एक बहुत बड़ी सर्च पार्टी भेजी गई डॉक्टर रूथ की खोज खबर लेने के लिए, लेकिन 45 डेज़ बीतने के बाद भी कोई भी उनकी जानकारी मिली ही नहीं। किसी ने भी ना तो डॉक्टर रूथ को देखा था, ना उनकी लाश को देखा था, ना उनका कोई भी ट्रेस मिला, ना ये जानकारी मिली या कोई सुराग मिला कि उनके साथ कुछ गड़बड़ हो गया है। यानी कि ऐसा लग रहा था कि डॉक्टर रूथ बिल्कुल गायब हो गए हैं। जब इतनी बड़ी सर्च का भी कोई नतीजा नहीं निकला तो अब इस सर्च को बंद करा दिया गया और यही मान लिया गया कि डॉक्टर रूथ वहाँ पर मारे गए हैं। अब धीरे धीरे डॉक्टर रूथ को गायब हुए थ्री एंड हाफ मंथ्स बीत गए, यानी कि साढ़े तीन महीने बीत गए। अब किसी को भी डॉक्टर रूथ की खोज खबर नहीं थी, कोई भी उनको तलाश नहीं रहा था। सभी ने मान लिया था कि डॉक्टर रूथ वहाँ पर मारे गए हैं। अब इन साढ़े तीन महीनों के बाद, यानी कि दिसंबर ऑफ 1931 में, कुछ और एक्सप्लोरर्स जो कि सुपरस्टिशन माउंटेन्स में एक्सप्लोर करने के लिए आए थे, वो इसी बड़ी रॉक फॉर्मेशन यानी कि वीवर्स नीडल के पास पहुँचे और उसके पास ही उनको एक ह्यूमन स्कल मिला, यानी कि एक इंसानी खोपड़ी मिली। बाद में ये कंफर्म हो गया था कि ये डॉक्टर रूथ की ही खोपड़ी थी और उस खोपड़ी के साइड में दो बहुत ही बड़े-बड़े छेद थे। ये जो फोटो मैं आपको दिखा रही हूँ ये उसी सेम स्कल की है जो वहाँ पर मिली थी।
फिर इस स्कल के मिलने के करीब वन मंथ के बाद, यानी एक महीने के बाद, कुछ और एक्सप्लोरर्स वहाँ पर गए। उन्हें जहाँ पर डॉक्टर रूथ की खोपड़ी मिली थी उससे करीब एक मील की दूरी पर, यानी डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर, उन्हें एक स्केलेटन मिला, जो कि बाद में पता चला कि डॉक्टर रूथ का ही स्केलेटन था, यानी कि कंकाल था। अब डॉक्टर रूथ की क्योंकि वहाँ पर बॉडी मिल गई थी, इसलिए डॉक्टर रूथ के परिवार को थोड़ा सा क्लोजर मिल गया था। कम से कम उन्हें पता चल गया था कि उनकी मौत हो गई है। लेकिन अब मिस्ट्री और ज़्यादा गहरी हो गई थी कि आखिर डॉक्टर रूथ के साथ वहाँ पर हुआ क्या। अब डॉक्टर रूथ के स्कल में दो छेद थे और उनकी खोपड़ी उनके शरीर से अलग कर दी गई थी, एक मील दूरी पर मिली थी। लेकिन उसके बाद भी जो अथॉरिटीज़ थी उन्होंने कहा कि डॉक्टर रूथ नेचुरल कॉजेज़ से मारे गए हैं, यानी कि उनकी प्राकृतिक मौत हुई है, उनकी किसी ने हत्या नहीं की है, और इस तरह से उन्होंने केस को क्लोज़ कर दिया। लेकिन इस केस में बहुत सारी वियर्ड बातें थीं। एक तो डॉक्टर रूथ की मौत एग्जैक्टली कैसे हुई है कभी पता नहीं चला, उनकी खोपड़ी में दो छेद कैसे हुए, उनका सिर किसने काट कर अलग किया, अगर उन्हें कोई जानवर भी खाता तो उनकी खोपड़ी को अलग नहीं कर सकता था, और उनकी खोपड़ी उनके बाकी शरीर से इतनी दूर क्यों मिली। इसके अलावा जब इन्हें बाद में डॉक्टर रूथ का सारा का सारा सामान मिला, तब उनके बैग से उन्हें डॉक्टर रूथ की चेकबुक मिली और इस चेकबुक के अंदर कुछ लिखा हुआ था। ऐसा लग रहा था कि ये जो कुछ भी लिखा है हो सकता है कि ये डॉक्टर रूथ ने लिखा हो। लेकिन जब उनकी फैमिली को ये राइटिंग दिखाई गई तो उन लोगों ने साफ मना कर दिया, ये जो कुछ भी उस चेकबुक में लिखा हुआ था ये डॉक्टर रूथ की हैंड राइटिंग में नहीं लिखा हुआ था। ये सिर्फ तीन शब्द थे जो कि वहाँ पर लिखे हुए थे और वो थे वेनी, वीडी, वीची। ये लैटिन लैंग्वेज के वर्ड्स थे और इनका मतलब होता है I came, I saw, I conquered, यानी कि मैं आया, मैंने देखा और मैं जीत गया। अब जिसने भी ये शब्द लिखे थे ये समझ में नहीं आया कि उसने ये मैसेज क्यों लिखा था, इसका क्या मतलब था, लेकिन यही माना जाता है कि जिसने भी डॉक्टर रूथ की हत्या की उसी ने ये तीन शब्द उनकी चेकबुक में लिखे होंगे और लोग यही मानते हैं कि डॉक्टर रूथ की उस दिन हत्या की गई थी। अब जब लोगों को इस नोट के बारे में पता चला तो लोग ये सोचने लगे कि क्योंकि ये नोट इनकी चेकबुक से मिला है तो ये कहीं ना कहीं सजेस्ट करता है कि डॉक्टर रूथ खजाने के सच में बहुत ज़्यादा करीब थे, वो खजाने को बस प्राप्त ही करने वाले थे और ये जितनी भी स्टोरीज सुपरस्टिशन माउंटेन्स के बारे में हैं ये वाकई में सच हैं, वहाँ पर कोई ना कोई khazana मौजूद है। साथ ही लोग ये भी बात करने लगे कि ये कहा जाता है कि कोई एंटिटी है जो इस खजाने की रक्षा कर रही है और शायद ये कहानी भी सच है। ये जिसने भी लिखा था ये नोट, इसका मतलब ये था कि वो आया, यानी कि ये जो एंटिटी थी वो आई, उसने देखा कि डॉक्टर रूथ इस खजाने को प्राप्त करने वाले हैं और तब उसने डॉक्टर रूथ पर विजय प्राप्त कर ली उनको मारकर। तो शायद इस मैसेज का ये मतलब था। इस एंटिटी ने डॉक्टर रूथ को वहाँ पर रोक दिया।
बाद में कई सालों के बाद, यानी 1945 में, यानी कि डॉक्टर रूथ की मौत के करीब 13 इयर्स के बाद, एक एडवेंचरर जिसका नाम था बैरी स्टॉर्म, उसने इस रहस्य को और ज़्यादा गहरा कर दिया। इस व्यक्ति ने एक बुक पब्लिश की थी और इस बुक में उसने अपनी एक जर्नी के बारे में लिखा था। उसने इस बुक में डॉक्टर रूथ की मौत की भी चर्चा की थी और उनकी मौत कैसे हुई इसको फिगर आउट करने की कोशिश भी की थी। उसने इस बुक में लिखा कि वो भी सुपरस्टिशन माउंटेन्स में गया था और जब वो सुपरस्टिशन माउंटेन्स पहुंचा तभी अचानक किसी ने उसके ऊपर गोली चलाना शुरू कर दिया। ये जो गोलियां थीं ये काफ़ी दूर से कोई उसके ऊपर चला रहा था। उसने कवर ले लिया गोलियों से बचने के लिए, लेकिन उसको कोई भी नज़र नहीं आया। इसके बाद वो कैनियन में और गहरा उतरता चला गया। वो देखना चाहता था कि कौन उसके ऊपर गोलियां चला रहा है, लेकिन कोई भी नहीं दिखा। अल्टीमेटली बैरी स्टॉर्म ने डिसाइड किया कि वो यहाँ से चला जाएगा, सुपरस्टिशन माउंटेन से बाहर निकल जाएगा। वो सुपरस्टिशन माउंटेन से किसी तरीके से बचकर भागकर बाहर आ गया और उसके बाद उसने बाद में लोगों को बताया कि जो कोई भी उसके ऊपर गोलियां चला रहा था, ऐसा लग रहा था कि वो उसके ऊपर गोलियां नहीं चला रहा है बल्कि उसको वॉर्न करने के लिए गोलियां चला रहा है। यानी कि एक तरह से वो उसको चेतावनी दे रहा था कि अगर तुम इस जगह के और पास आए तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। इसने अपनी बुक में लिखा था कि हो सकता है कि डॉक्टर रूथ को भी किसी ऐसे ही व्यक्ति ने उस दिन मार डाला हो और वो भी शायद खजाने के लालच में ही उस दिन वहाँ पर मारे गए। डॉक्टर रूथ की मौत आज भी एक रहस्य है। ना ही किसी व्यक्ति को वहाँ पर छुपा हुआ khazana मिला है, लेकिन करीब 9000 लोग यानी कि 9000 लोग हर साल वहाँ पर खजाने की खोज में जाते हैं। तो ये स्टोरी यहीं तक। आप लोग मुझे बताइएगा कि ये स्टोरी आपको थ्रिलिंग लगी या नहीं लगी, और अगर आपको इस तरह के किसी खजाने का मैप मिलता है तो क्या आप उसको सच में खोजने जाएंगे या नहीं जाएंगे, जबकि आपको पता हो कि वहाँ पर कई सारे लोग इस खजाने के लालच में मारे गए हैं। हालांकि इस तरह के सवाल का जवाब देना बहुत मुश्किल है जब तक ऐसा आपके साथ सच में ना हो। तो मेरी तो यही राय है कि अगर आपको ऐसा कोई नक्शा मिलता भी है तो प्लीज़ मत जाइएगा, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much for listening to my stories. Thank you so much.